वेलकम दोस्तों, आपका स्वागत है chamatkari totke में। आपको बता दें, मकर संक्रांति 2019 में आने ही वाली है और मकर संक्रांति पर एक ऐसा उपाय जो आपको जो भी सोच रहे हैं वो आपको दिला देगा। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं पंडित अरुण कुमार मिश्रा शास्त्री जी के अनुसार ये उपाय। लेकिन उससे पहले सब्सक्राइब कर लें हमारे चैनल को, जिससे कि आपको नए वीडियोस की अपडेट सबसे पहले मिलेंगे। दोस्तों, हर व्यक्ति चाहता है कि जीवन में नई ऊंचाइयों को छुए, धन संपदा हो, चाहे स्वस्थ रहना हो या फिर तरक्की पाना हो, इसके लिए वो तमाम उपाय करता है। लेकिन अगर केवल एक ग्रह को प्रसन्न कर लिया जाए तो सारी चीजें आसानी से मिल जाती हैं, और वो है सूर्य ग्रह। वैदिक ज्योतिष में सूर्य को समस्त ग्रहों का राजा कहा गया है, इसीलिए सूर्य का जन्म कुंडली के अन्य ग्रहों पर पूर्ण प्रभाव होता है और काफी हद तक सूर्य अन्य ग्रहों को प्रभावित करता है। नौकरी, बिजनेस में सफलता नहीं मिल रही है तो इसका मतलब जातक की कुंडली में सूर्य खराब है। जीवन भर परेशानियों से घिरा रहेगा, ना तो किसी का मान सम्मान मिलेगा और ना ही जीवन के क्षेत्र में तरक्की मिलेगी। वैदिक ज्योतिष में खराब सूर्य को ठीक करने के अनेक उपाय हैं। इनमें सूर्य को प्रतिदिन अर्घ देना, सूर्य के मंत्रों का जाप, सूर्य यंत्र का लॉकेट, सूर्य के रत्न रूबी को धारण करना, केसर का तिलक लगाना जैसे अनेक उपाय हैं। इन उपायों को करने का सबसे अच्छा दिन मकर संक्रांति माना गया है। इस दिन सूर्य उत्तरायण होता है और ये साल का सबसे अच्छा दिन माना गया है। तो दोस्तों, इस दिन आप ये उपाय करें, इससे आपको तरक्की मिलेगी। सूर्य को प्रसन्न करने का सबसे उत्तम उपाय है अर्घ देना। सूर्य को अर्घ हमेशा देना चाहिए, लेकिन मकर संक्रांति के दिन जरूर दें। इससे सूर्य देवता प्रसन्न होते हैं और जीवन में तरक्की मिलती है। मकर संक्रांति के दिन सूर्य यंत्र का लॉकेट भी धारण कर सकते हैं। दोस्तों, ये तांबे का होता है और सूर्य की तरह दिखता है। इसे लाल धागे में बांधकर गले में धारण करने से सूर्य की अनुकूलता मिलती है। जन्म कुंडली में सूर्य की स्थिति खराब हो तो ये सुधर जाती है और निरोगी काया प्राप्त होती है। नेत्रों के रोग दूर होते हैं, कर्ज मुक्ति का मार्ग खुलता है। अगर आप अच्छी नौकरी की तलाश में हैं या वर्तमान नौकरी में प्रमोशन नहीं मिल रहा है तो मकर संक्रांति के दिन सुबह स्नान से निवृत्त होकर aditya hridaya stotra का पाठ करें सात बार और केसर में गुलाब जल मिलाकर उसका तिलक करें। इस मिश्रण को एक डिब्बी में भरकर रख लें और रोजाना लगाएं। विशेषकर जब आप किसी जॉब के इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं तो जरूर लगाएं, इससे आपको तरक्की मिलेगी। जीवन में मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा प्राप्त करने के लिए मकर संक्रांति से 101 दिनों तक aditya hridaya stotra का पाठ करें। इससे आपकी सामाजिक प्रतिष्ठा भी बदलेगी और ये वृद्धि होगी। जी हाँ दोस्तों, वर्ष के पहले ही दिन 1 जनवरी को आठ बजकर अड़तीस मिनट पर शुक्र वृश्चिक राशि में और बुध सुबह नौ बजकर उनचास मिनट पर धनु राशि में आ चुका है। ज्योतिषियों के अनुसार शुक्र और बुध का राशि परिवर्तन साल के लिए पहले दिन में होना इस साल में बड़े परिवर्तन का संकेत है। इस साल पहले ही महीने में 10 सर्वार्थ सिद्धि, 3 अमृत सिद्धि और 2 द्विपुष्कर योग बन रहे हैं। वर्ष का पहला विवाह मुहूर्त 17 जनवरी को है। इसके बाद 18, 23, 25, 26, 29 को है। इतने सारे परिवर्तन और संयोग का असर है कि आपके बुध को गुरु का बल मिलने वाला है। ये दोनों अत्यंत शुभ ग्रह हैं, इसीलिए ये संयोग शुभ है। मिथुन, कन्या, धनु और मीन राशि वालों के लिए साल की शुरुआत शुभ समाचार होगी। जी हाँ दोस्तों, जिन लोगों की कुंडली में बुध और गुरु की महादशा या अंतरदशा चल रही है, उनके लिए साल की शुरुआत अच्छी होगी। वृषभ और तुला राशि वालों को साल की शुरुआत में अपने जीवन साथी के दिल में जगह बनाने की जरूरत है। अपने पार्टनर की भावनाओं का सम्मान करें। मेष और वृश्चिक राशि वालों की दाम्पत्य जीवन बेहतरीन होगा। इनके लिए लग्जरी लाइफ इंतजार कर रही है। तो दोस्तों, जनवरी में कुछ ऐसे हैं शुभ मुहूर्त। सर्वार्थ सिद्धि योग की बात करें तो इस शुभ योग में कोई भी बड़ा और खास काम कर सकते हैं, आपको सफलता मिलेगी। ये शुभ योग जनवरी में 10 दिन तक रहेगा। जनवरी में 2, 3, 6, 7, 13, 15, 16, 21, 22 और 30 तारीख को। अमृत सिद्धि योग की बात करें तो हर काम में सफलता के लिए इस शुभ योग का विचार किया जाता है। 2019 की जनवरी में ये योग तीन दिन बना रहेगा, 2, 15 और 30 जनवरी को। वहीं द्विपुष्कर योग की बात करें तो कामकाज में दुगना फायदा प्राप्त करना हो तो इस दिन लेन देन, निवेश या कोई बड़ा काम कर सकते हैं, इससे आपको डबल फायदा मिलेगा। जनवरी में ये योग 26 और 27 जनवरी को बन रहा है। और रवि योग के बारे में कहा जाए तो इस योग में खरीदारी, लेन देन और शुभ काम करने से सफलता मिलती है। जनवरी में ये योग 9, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 19, 20, 26 और 27 तारीख को बन रहा है। इस तरह महीने के 11 दिन ये योग बनेगा। तो दोस्तों, ये तो थी जानकारी मकर संक्रांति से जुड़ी हुई। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। इसी तरह की और रोचक जानकारी के लिए जुड़े रहें chamatkari totke के साथ।